तो क्या आप भी अपने घर या कंपनी पे सोलर लगाने का प्लान कर रहे हैं? अगर हाँ तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगा आपको टॉप थ्री इंपॉर्टेंट थिंग्स जो आपको सोलर लगाने से पहले ध्यान में रखनी है। वेल, हम सब जानते ही हैं कि सोलर एक मॉडर्न तरीका है अपने बिजली के बिल को बचाने का और साथ ही साथ इन्वायरमेंट को बचाने का भी। और अगर इसके बाद भी आपका मन सोलर की तरफ नहीं जा रहा है तो मैं बता दूं आपको, तो यह आपकी प्रॉपर्टी के रेट को भी बढ़ाता है। तो अगर यह सुनने के बाद आपका भी मन सोलर की तरफ जा रहा है तो बने रहिए इन तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों को जानने के लिए जो कि आपको ध्यान में रखनी है सोलर लगाने से पहले। Number one, roof location. India में एक बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है कि सोलर गर्मी से बिजली बनाता है, जो कि बिल्कुल ठीक नहीं है। सोलर सनलाइट से बिजली बनाता है, तो इसलिए कोई भी ऑब्स्टिकल जो सनलाइट को सेल्स तक आने से रोकेगा उससे आपके सोलर की जनरेशन बहुत गिर सकती है, जिसकी वजह से आपका पूरा सोलर का एक्सपीरियंस ही ख़राब हो जाएगा। इसके बाद बढ़ते हैं सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ पे, जो कि है your purpose of installing solar. Well, इसका इजी तरीका समझाने का ये है कि आप एक बार खुद से पूछिए कि आपने यूट्यूब पे सोलर सर्च ही क्यों करा। मैं बताता हूँ, या तो आपके यहाँ लाइट ही नहीं आती होगी, या फिर आप भी अपने बिजली के बिल से परेशान होंगे। इसे बेहतर तरीके से समझने के लिए ये मान के चलते हैं कि एक जगह है पर्सन ए, जिनका बिजली का बिल बहुत आता है, तो पर्सन ए को रिक्वायरमेंट है एक ऑन ग्रिड सिस्टम की, और दूसरी ही तरफ पर्सन बी है जिनके यहाँ बिजली ही नहीं आती, तो इनको ज़रूरत है एक ऑफ ग्रिड सिस्टम की। और इससे पहले इसके नीचे कोई कमेंट करे कि मुझे तो दोनों की ज़रूरत है, तो आप मान के चलिए कि आप हैं पर्सन सी जिसको हाइब्रिड सिस्टम की ज़रूरत है। इसके बाद आता है third most important point, choosing the right size and technology. अब हर घर का बिजली का बिल अलग-अलग होता है, हर घर का लोड भी अलग-अलग होता है, तो आप सोलर इस बेसिस पे तो नहीं लगा सकते कि शर्मा जी ने पाँच किलो वाट का लगाया है तो हम भी पाँच किलो वाट का ही लगाएंगे। <laughs> अब इस टॉपिक को डिटेल में कवर करने के लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। अगर फिर भी आपको जानना है कि आपके लिए राइट साइज़ क्या है और कौन सी टेक्नोलॉजी आपके लिए बेस्ट है, और आप दिल्ली एनसीआर के नागरिक हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पे क्लिक करके एक free of cost solar consultant book कर सकते हैं, जो आपके यहाँ आके साइट विजिट करके आपको इन सारी चीज़ों के थ्रू गाइड करेंगे। जब तक के लिए आप बने रहिए और सब्सक्राइब कर लीजिए BigWit Energy के चैनल को और फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम पेज को भी।